बचपन की खोज एक रेडियो। एक समय की बात है, एक छोटे से गाँव में एक बच्चा रहता था जिसका नाम राजू था। वह बहुत ही जिज्ञासु और संचारशील बच्चा था। उसके लिए गाँव के बाहर नई चीजें देखना और सीखना बहुत महत्वपूर्ण था। गाँव में स्कूल की कोई व्यवस्था नहीं थी, इसलिए उसे अधिकांश समय खेतों में या गाँव के पास के जंगल में ही बिताना पड़ता था। राजू के पास एक पुराना रेडियो था, जिसे उसने एक दिन एक बुजुर्ग से लिया था। ये रेडियो उसके लिए एक मंगल स्रोत बन गया। उसके पास इसके लिए कोई बैटरी नहीं थी, लेकिन फिर भी उसके मन में एक ख्याल उठा। वह जानना चाहता था कि रेडियो में बिना बैटरी के भी संगीत कैसे बजता है। एक दिन राजू जंगल में घूमने गया और वहां उसने एक पेड़ को एक लंबी लकड़ी के साथ चढ़ते हुए देखा। उसे याद आया कि एक दिन उसने सुना था कि पेड़ की लकड़ी आग में जलते समय ध्वनि निर्मित करती है। वह उस लकड़ी को पकड़कर घर ले आया और उसे रेडियो के नीचे रख दिया। अगले दिन जब राजू ने रेडियो चालू की, उसने अद्भुत बात देखी, रेडियो बिना बैटरी के भी संगीत बज रहा था। उसका ख्याल सत्य हो गया था। राजू को ये बात समझ आ गई कि जब रेडियो की संरचना लकड़ी के साथ मिल जाती है तो ध्वनि पैदा होती है। वह ये समझने लगा कि लकड़ी में छिपी ऊर्जा रेडियो को चालू करने के लिए प्रयोग हो रही है। राजू बहुत खुश था और उसने देखा कि रेडियो में संगीत बजते समय उसकी मनोकामनाएं पूरी हो रही थीं। उसका इंतजार बचपन से चल रहा था कि कब उसे अपने गांव में एक बेहतर और आधुनिक स्कूल मिलेगा, जहां उसे नई ज्ञान की खोज करने का अवसर मिलेगा। अंततः एक दिन एक सरकारी विद्यालय गांव में खुल गया और राजू उस स्कूल में प्रवेश कर लिया। ये स्कूल उसकी खुशियों की खान बन गया और उसके जीवन की दिशा बदल गई।